खबरों में बात करते हैं मंद्या परदेश के साजापुर जिले के जहां पर अकोधिया मंडी छेतर में अग्यात वाहन की भीड़त से कुछ लोग घैल हो गए जबकि एक की मौके पर ही दर्दनाग मोथ हो गई जब घैलों को अकोधिया मंडी सरकारी होस्पिटल में ले जाया गया तो वहां पर डोक्टरों का मौझूद नहों ना मरीजों के लिए घातिक साबित हो रहा है जिससे मरीजों को दूसरे हैस्पतालों में रेफर किया जा रहा है सर जी यहां पर जो डाक साब पदस्त हैं आर्ची नमस्कार अभी हम साजापूर जी लेके अकोधिया मंडी में खड़े हैं सिविल होस्पिटल में यहां पर डोक्टरों की कही ना कही लापरवाई देखी गई है जहां यह एक्सपायर टेबलेट्स यूज करते हैं तो बताया जाता है कि सर मीटिंग में गये हुएं अभी फार्मासिस्ट राजे सर्मा से बात हुई है उन्होंने बताया कि सर मीटिंग में गये हुए हैं जब चर्चा करना चाहा डोक्टर साहब से तो बता रहे हैं कि मीटिंग में हूँ लेकिन बताया जाता है कि डॉक्टर घर में सोते हैं रोजाना और होस्पिटल में आते नहीं है और जैसे कि प्रदान मंत्री मोधी जी का स्वच्छ भारत मीशन 2019 चल रहा है उसके आदार पर देखा जाए तो सभी ग्राम पंचायते वगेरा कर दी गई है यहां पर होस्पिटल में गंदकी का अंबाव लगा हुआ है साब सफाई होती नहीं है यहां पर अभी डॉक्टर से हमने बात करने की कोशिश की है लेकिन डॉक्टर द्वारा फोन कार दिया गया बात नहीं हो पाई है